पन्ना जिले में बीती रात दो नकाब पोश बदमासों ने डाइनामाइट से एटीम को ब्लास्ट किया और 23 लाग रुपए लेकर भाग गए गटना सिमरिया थाना छेतर में घटित हुई बीती रात करीब देड़ बजे काले रंग की पलसर से दो नकाब पोश एटीम में पहुँचे और गार्ड को चगाने के बाद उसकी सीने में कट्टा लगा कर उसे बंधग बनाया फिर डाइनमाइट से एटीम में ब्लाष्ट कर लूट की घटना को अंजाम दिया एटीम गार्ड का अनुसार करीब 23 लाग रुपए एटीम मशीन में रखे हुगए थे जिसे लूट कर लूटे रे फरार हो गए इनुस के धान आख लुट के अधीम की घटना है मतरवर के एग बच के चालिज मिनट की बाद हैं अंडर सोरह ही ते अंडर सोने के बाद हम एकदम से आवा जाय यह खटकटके तो में आख खोल दी खोलने के बाद हमें ने धक्का मारा धक्का माने के लाग शाथ राइन कि वा थे और रहे थे किसी से कुछ मत करना तुम चुप चाप रहेंगा इसके बाद इसमें चतनी क्रेसा था सब लूते चुने पैसा था सुझाया कि दो लोग थी Pulsar से आई थे अपरादी इतने शातिर जान पड़ते हैं कि उन्होंने एटियम में लगे कैमरों पर ब्लेक स्प्रे का इस्तिमाल किया ताकि कैमरे काम न कर सके एटियम की लूट की सुच न मिलते ही स्टियोपी बवई रक्षपाल सी है यादव आसपास के तानों का पलीजबल घटनाश तल पहुंचा जो फिल्मिस टैल में हुई लूट की चार्ज पर दाल कर रहा है सब्सक्राइब करवा दिती तो अभी नुए पुलिस की में जगे जरा लगी नहीं है और अधा हम दूप सक्रीं का पैस जन्दी हम रहा है पन्ना से राकेश पाथकी रिपोर्ट